कि भारत सरकार के द्वारा ऑथराइज्ड कोई भी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी या फिर कोर्ट के जुडिशियल ऑर्डर के द्वारा किसी भी तरह का सोशल प्लेटफॉर्म पे चल रहा ऐसा पोस्ट जो कि एक फेक न्यूज़ हो या फिर धार्मिक उन्माद बढ़ाता हो या किसी भी तरह का कॉम्युनल या कम्युनिटी टेंशन को बढ़ावा देता हो या फिर किसी भी तरह के न्यूडिटी को प्रमोट करता हो या फिर किसी भी व्यक्ति सरकार के खिलाफ अभद्र भाषा का इस्तेमाल किया जाता हो या फिर कोई ऐसा पोस्ट जो कि भारत के नेशनल इंटीग्रिटी के लिए खतरा हो, इस तरह के पोस्ट की शिकायत जो है ये इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसियां या फिर कोर्ट जुडिशियल ऑर्डर के द्वारा नोडल ऑफिसर को करेगा। शिकायत मिलने के बाद नोडल ऑफिसर को 24 घंटे के अंदर किसी भी विवादित पोस्ट को जिसकी शिकायत की गई है उस पोस्ट को उस सोशल प्लेटफॉर्म से हटाना होगा और इसके बाद वह नोडल ऑफिसर इस बात की इन्वेस्टिगेशन करेगा कि जो भी विवादित पोस्ट था उसका ओरिजिनेटर कौन है। अब इस बात को आप ऐसे समझें कि अगर कोई विवादित पोस्ट चल रहा है और उसको हम शेयर कर रहे हैं तो उससे हमारे ऊपर कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। इस रूल्स के मुताबिक नोडल ऑफिसर को यह बताना है कि जो भी विवादित पोस्ट है उस पोस्ट का ओरिजिनेटर कौन है, यानी कि उस पोस्ट को सबसे पहले उस सोशल प्लेटफॉर्म पे किसने पोस्ट किया था। अब आप सोच रहे होंगे कि क्या यह संभव है, तो जहां तक मेरी जानकारी है Facebook, whatsapp जैसे आ, सोशल प्लेटफॉर्म्स के लिए यह जानकारी इकट्ठा कर पाना कोई बहुत बड़ा मुश्किल कार्य नहीं है। They have certain tools या फिर आईपी एड्रेस तक पहुंच के इस बात को पता लगाया जा सकता है कि उस facebook पोस्ट का या फिर whatsapp पोस्ट का ओरिजिनेटर कौन था। और अगर इस बात की जानकारी मिल जाती है तो इसके बाद नोडल ऑफिसर जो है वह इस बात की जानकारी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज या फिर कोर्ट को दे देगी। इसके बाद it is up to the court और इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज कि वो कितनी तत्परता से कार्य करते हैं और उस ओरिजिनेटर को पकड़ पाते हैं। नोडल ऑफिसर के द्वारा जब कोई भी विवादित पोस्ट की जानकारियां सरकार को दे दी जाएंगी और अगर इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसियां जो हैं वह उस पोस्ट के ओरिजिनेटर तक पहुंच पाती हैं और उन्हें पकड़ने में सफल हो जाती हैं तो उस पर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट और आईपीसी के धाराओं के अंतर्गत मुकदमा चलाया जा सकता है। तो अब हम लोगों के लिए समझने वाली बात यह है कि आज की परिस्थिति में आप किसी भी तरह के विवादित मटेरियल को Facebook, whatsapp समेत किसी भी अन्य सोशल प्लेटफॉर्म पर पोस्ट करने से बचें, क्योंकि अगर इससे विवाद उठता है और सरकार के नज़र में यह विवाद आता है या किसी भी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी के नज़र में यह विवाद आता है और अगर इसकी शिकायत नोडल ऑफिसर से की जाती है और नोडल ऑफिसर यह ट्रेस आउट करने में सफल हो जाता है कि उस विवादित पोस्ट का ओरिजिनेटर कौन है, तो यकीन मानिए कि आप मुश्किल में पड़ सकते हैं।